Hello dear students, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। मैं हूं पूनम और आज हम डिस्कस करेंगे संविधान एवं राज्य व्यवस्था। इंडियन एंड राजस्थान पॉलिटी है, उसकी हम सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके अंदर डेली हम एक टॉपिक है वो डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है संविधान संशोधन। संविधान संशोधन से जितने भी एमसीक्यू बनेंगे वो इस लेक्चर के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे, तो आप अंत तक बने रहिए, जिससे आपके संविधान संशोधन के जितने भी क्वेश्चन होंगे जो एग्जाम के अंदर पूछे जाने की संभावना है वो सारे इस लेक्चर से आपको मिल जाएंगे। तो चलिए आज का जो लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है, भारतीय संविधान में संशोधन हेतु निम्नलिखित किस अनुच्छेद की व्यवस्था की गई है? ऑप्शन है अनुच्छेद तीन सौ चौंसठ, अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। भारतीय संविधान में संशोधन हेतु निम्नलिखित किस अनुच्छेद की व्यवस्था की गई है? इसका जो राइट आंसर है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कुल कितने प्रकार के संशोधन संभव हैं? ऑप्शन ए एक प्रकार, दो प्रकार, तीन प्रकार, चार प्रकार। भारतीय संविधान में कुल कितने प्रकार के संशोधन संभव है? राइट आंसर है तीन प्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य विधानमंडल संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार या अस्वीकार कितने समय में करता है? ऑप्शन है तीन सौ साठ दिन के भीतर, एक सौ अस्सी दिन के भीतर, साठ दिन के भीतर, कोई निश्चित समय सीमा नहीं है। राज्य विधानमंडल संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार या अस्वीकार कितने समय में करता है? इसका राइट आंसर है कोई निश्चित समय सीमा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में संवैधानिक संशोधन निम्न में से किस प्रक्रिया द्वारा होता है? ऑप्शन है संसद के दोनों सदनों की कुल संख्या का बहुमत तथा उपस्थित एवं मतदान में भाग लेने वाले सभी सदस्यों के दो बटे तीन बहुमत द्वारा। दूसरा, संसद के दोनों सदनों की कुल संख्या का बहुमत तथा उपस्थित एवं मतदान में भाग लेने वाले सभी सदस्यों के दो बटे तीन बहुमत और अंत में उक्त विधेयक को कम से कम आधे राज्यों की स्वीकृति द्वारा। और चौथा है संसद के दोनों सदनों के साधारण बहुमत द्वारा और उपयुक्त सभी। इसमें से आपको राइट आंसर है वो बताना है और इसका जो राइट आंसर है वो उपयुक्त सभी है, यानी ए बी सी में जो जितने भी संवैधानिक संशोधन के प्रकार दिए गए हैं वो सभी भारतीय संविधान के जो संवैधानिक संशोधन होता है उसमें प्रक्रियाधीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख है?
भाग एक, भाग आठ, भाग दस, भाग बीस। इसका जो राइट आंसर है वो है भाग बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? 1950, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पचपन। राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन के तहत भारतीय संविधान के भाग चार में एक नवीन अध्याय भाग चार क को जोड़कर भारतीय नागरिकों के लिए मूल कर्तव्य का सर्जन किया गया? बयालीसवां संविधान संशोधन विधेयक, तियालीसवां संविधान संशोधन विधेयक, चौवालीसवां संविधान संशोधन विधेयक, पैंतालीसवां संविधान संशोधन विधेयक। इसका जो राइट आंसर है वो है बयालीसवां संविधान संशोधन विधेयक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवैधानिक संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम प्रस्तुत किया जाता है लोकसभा में, राज्यसभा में, संसद में, राज्य विधानमंडल में। राइट आंसर है संसद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित संविधान संशोधन के प्रकारों में किसके द्वारा भारतीय संविधान में संशोधन किया जाना संभव नहीं है? ऑप्शन है साधारण बहुमत द्वारा, विशेष बहुमत द्वारा, विशेष बहुमत तथा राज्यों के अनुमोदन द्वारा, विशेष बहुमत तथा राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री की सहमति द्वारा। निम्नलिखित संविधान संशोधन के प्रकारों में किसके द्वारा भारतीय संविधान में संशोधन किया जाना संभव नहीं है? इसका जो राइट आंसर है वो है विशेष बहुमत तथा राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री की सहमति द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 545 निर्धारित हुई है? ऑप्शन है इकतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा, बत्तीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा, तैंतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा, चौंतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा। इसका जो राइट आंसर है वो है इकतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर तैयार किया गया था? ऑप्शन ऑप्शन है स्वर्ण सिंह समिति, एल एम सिंघवी समिति, सरकारिया समिति, हुकुम सिंह समिति। राइट आंसर है स्वर्ण सिंह समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा संवैधानिक संशोधन अधिनियम लघु संविधान के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है इकतालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम, तियालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम, चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम। राइट आंसर है बयालीसवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान की आठवीं सूची में सिंधी भाषा को शामिल किया गया? ऑप्शन है इक्कीसवां संशोधन, बाईसवां संशोधन, तेईसवां संशोधन, उपयुक्त किसी में नहीं। कौन से संवैधानिक संशोधन द्वारा संविधान की आठवीं सूची में सिंधी भाषा को शामिल किया गया? राइट आंसर है इक्कीसवां संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बावनवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी संबंधित है भूमि सुधार, दल बदल पर कानूनी रोक, अंतर्राज्यीय व्यापार, मौलिक कर्तव्य। राइट आंसर है दल बदल पर कानूनी रोक।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वन को राज्य सूची में समवर्ती सूची में परिवर्तित किया गया। ऑप्शन है इकतालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, तियालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, चौवालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। राइट आंसर है बयालीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांसदों और विधायकों के चुनाव संबंधी विवाद को निपटाने की शक्ति निर्वाचन न्यायाधिकरण से उच्च न्यायालय को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा प्रदत्त किया गया है? ऑप्शन है उन्नीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, बीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, इक्कीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, बाईसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। राइट आंसर है उन्नीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकसठवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम संबंधित है। ऑप्शन है फेरा का उल्लंघन करने वालों और तस्करों के सार्वजनिक जीवन में प्रवेश पर प्रतिबंध, मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष, निर्वाचन में इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन का प्रयोग, उपयुक्त सभी। इकसठवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम संबंधित है मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 से घटकर 18 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में दिल्ली और पांडिचेरी की विधानसभाओं के सदस्यों को शामिल किया गया। सत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, इकहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, बहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में दिल्ली और पांडिचेरी की विधानसभाओं के सदस्यों को शामिल किया गया। राइट आंसर है सत्तरवें संवैधानिक संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगर पालिका से संबंधित चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब लागू हुआ? एक जून उन्नीस सौ तिरानवे, एक जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे, एक अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे, एक सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे। नगर पालिका से संबंधित चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब लागू हुआ? राइट आंसर है एक जून उन्नीस सौ तिरानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान संशोधनों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान की दो विधियों का उल्लेख है। संविधान संशोधन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रारंभ किया जा सकता है। संविधान संशोधन विधेयक पर संसद के दोनों सदनों के बीच विवाद की दिशा में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आहूत नहीं की जा सकती है। राष्ट्रपति संविधान संशोधन विधेयक पर निषेधाधिकार का प्रयोग कर सकता है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? पहला केवल एक और तीन, दूसरा केवल एक और चार, तीसरा केवल दो और चार और चौथा एक दो और चार। राइट आंसर है एक, केवल एक और तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में सर्वाधिक संशोधन किसके किसके प्रधानमंत्रित्व काल में हुआ? इंदिरा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी, नरसिम्हा राव। तो भारतीय संविधान में जो सर्वाधिक संशोधन हुए हैं किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के अंदर हुए हैं? राइट आंसर है इंदिरा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में प्रथम संशोधन किससे संबंधित है?
जमींदारी उन्मूलन, बैंकों के राष्ट्रीयकरण, प्रिवी पर्स की समाप्ति, संसद के अधिकार। राइट आंसर है जमींदारी उन्मूलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन द्वारा मताधिकार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? इकसठवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन या बावनवां संविधान संशोधन? राइट आंसर है इकसठवां संविधान संशोधन के तहत 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष जो मताधिकार है उसकी आयु है वो कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन में यह प्रावधान है कि व्यक्तिगत के जीवन और शारीरिक स्वाधीनता के अधिकार अनुच्छेद 21 को शासन द्वारा आपातकाल में भी स्थगित या सीमित नहीं किया जा सकता? बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन, बावनवां संविधान संशोधन या सत्तावनवां संविधान संशोधन? राइट आंसर है चौवालीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दल बदल विधेयक को कार्यान्वित करने के लिए बावनवें संविधान संशोधन में जो व्यवस्था की गई है उसमें नियम बनाने का अधिकार किसको होगा? लोकसभा, राज्यसभा, विधानमंडल, सदन के अध्यक्ष। राइट आंसर है सदन के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन का प्रस्ताव सर्वप्रथम लोकसभा में पेश हो, सर्वप्रथम राज्यसभा में पेश हो, किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, उपयुक्त सभी गलत हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संशोधन में होने वाले संसद के दोनों सदन के मध्य गतिरोध दूर करने का जो उपाय है वो क्या है? ऑप्शन है प्रत्येक सदन पूर्ण मतदान करे, दोनों सदनों के सदस्यों के मतदान को आंका जाता है, संसद का संयुक्त अधिवेशन होता है, उपयुक्त सभी गलत हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है उपयुक्त सभी गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा एवं लोकसभा की अवधि छः वर्ष करने का निर्णय किस संविधान संशोधन में शामिल किया गया है? बयालीसवां, चौवालीस, सोलहवां, चौहत्तर। विधानसभा एवं लोकसभा की अवधि छः वर्ष करने का निर्णय किस संविधान संशोधन में शामिल किया गया? राइट आंसर है बयालीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से संवैधानिक संशोधनों में आधे राज्यों की स्वीकृति जरूरी है? संघ और राज्यों का संबंध, उच्च व उच्चतम न्यायालय, संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, ए, बी और सी तीनों। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा? ए, बी और सी तीनों, यानी संघ और राज्यों का संबंध, उच्च व उच्चतम न्यायालय, संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, ये तीनों है। इन तीनों जो संवैधानिक संशोधन अगर इनके अंदर होगा तो आधे राज्यों की जो स्वीकृति है वो जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद संशोधन प्रक्रिया वाले अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में ऑप्शन है संशोधन नहीं कर सकती है, संशोधन कर सकती है, संशोधन सुप्रीम कोर्ट की सलाह से ही हो सकता है, यह सभी विकल्प गलत है। इसका जो राइट आंसर है वो है संशोधन कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी राज्य में उच्च सदन की समाप्ति हेतु संवैधानिक संशोधन करने के लिए जरूरी है? ऑप्शन है संबंधित राज्य की स्वीकृति, आधे राज्यों की स्वीकृति, संसद के दोनों सदन में दो बटे तीन बहुमत की स्वीकृति, संसद के दोनों सदनों में साधारण बहुमत की स्वीकृति। राइट आंसर है संसद के दोनों सदनों में साधारण बहुमत की स्वीकृति। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में संशोधन के मामलों में संवैधानिक संशोधन प्रस्तावित करने का अधिकार के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? राज्यों को भी है, राज्यों को नहीं है, केवल लोकसभा को है, सभी विकल्प गलत है। राइट आंसर है राज्यों को नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छब्बीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा ऑप्शन है मूल अधिकारों पर बंदिशें लगाई गई, देशी राज्यों के नरेशों के प्रिवी पर्स व विशेषाधिकार को समाप्त किया गया, देशी नरेशों को और अधिक सुविधाएं दी गई, देशी नरेशों के प्रिवी पर्स व विशेषाधिकार में कुछ कमी की गई। राइट आंसर है देशी राज्यों के नरेशों के प्रिवी पर्स व विशेष अधिकार को समाप्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेहत्तरवें संविधान संशोधन में किसके गठन का प्रस्ताव नहीं है? ऑप्शन है ग्राम पंचायत व ग्राम सभा, पंचायत समिति, जिला परिषद, न्याय पंचायत। राइट आंसर है न्याय पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची परिवर्तित हुई है। प्रथम संशोधन द्वारा, आठवें संशोधन द्वारा, नौवें संशोधन द्वारा, बयालीसवें संशोधन द्वारा। राइट आंसर है प्रथम संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन करने के विधेयक को वीटो करने की राष्ट्रपति की शक्ति सहमति देनी होगी शब्द से स्थापन करके किस संशोधन द्वारा छीन ली गई है? चौवालीसवां संशोधन, तेईसवां संशोधन, चौबीसवां संशोधन, बयालीसवां संशोधन। राइट आंसर है चौबीसवां संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस एक संविधान संशोधन द्वारा मिजोरम को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया? बावनवां संविधान संशोधन, तिरपनवां संविधान संशोधन, चौवनवां संविधान संशोधन, पचपनवां संविधान संशोधन। राइट आंसर है तिरपनवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न विधेयकों में से किस एक का भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना आवश्यक है? साधारण विधेयक, धन विधेयक, वित्त विधेयक, संविधान संशोधन विधेयक। राइट आंसर है संविधान संशोधन विधेयक। नेक्स्ट क्वेश्चन, डियर स्टूडेंट्स, ये थी हमारे आज के संविधान संशोधन के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। एजुकेशन विद पूनम मैम को सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको और भी महत्वपूर्ण लेक्चर है वो मिल सके। आज के लिए इतना ही। Thank you.